तो जैसा कि काफ़ी लोगों के साथ में pm kisan samman nidhi में समस्याएँ आ रही हैं, किसी की तेरहवीं चौदहवीं किस्त नहीं आई है, जबकि सारा कुछ उनका सही है, बैंक खाता भी उनका लिंक है, आधार kyc भी है और मोबाइल नंबर भी लगा हुआ है, फिर भी उसके बाद लोगों के खाते में पैसे नहीं आ रहे हैं। तो इसी टॉपिक में आज मैं आपको कुछ जानकारी दूंगा। और वीडियो में पढ़ने से पहले आप लोग अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो मैं वीडियो की तरफ फटाफट बढ़ता हूं बिना देरी किए और आपको बताऊंगा सारी चीज़ें कि कैसे आपको उसमें सुधार करनी है। तो आइए हम वीडियो की तरफ बढ़ते हैं।
तो हमें गूगल ओपन कर लेना है। आप चाहो तो अपने फ़ोन में भी या लैपटॉप में ओपन कर सकते हो। और वहाँ पे आपको टाइप करना है pm kisan samman nidhi। Type करने के बाद आपको सर्च कर देना है और जो सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट जो आएगी उसी पे क्लिक करना है। तो अभी हम टाइप कर लेते हैं फटाफट। और जैसा कि मैंने पीएम टाइप किया और बाकी नीचे ऑटोमेटिक रिकमेंड कर रहा है, थोड़ा टाइम लेगा ये बट ओपन हो जाएगा। तो आप अपने फ़ोन के क्रोम में भी ओपन कर सकते हैं, जैसा देख सकते हैं आप ओपन हो गया है। और हमें सबसे पहली वाली वेबसाइट जो है pm kisan samman nidhi, इसी वाले पे क्लिक करना है। तो थोड़ा टाइम लेगा ये बट ओपन हो जाएगा। तो जैसा कि मैंने क्लिक कर दिया है, अब देखते हैं आगे का प्रोसेस क्या होता है। तो वीडियो को एंड तक देखें तभी आपको समझ में आएगा, क्योंकि ये थोड़ा वीडियो लंबी होने वाली है, तो आप लोग बिल्कुल घबराए नहीं। तो मैंने दोबारा से उस पर क्लिक किया, थोड़ा नेट की प्रॉब्लम है। तो अभी मेरे पास जैसा कि आप लोग देख सकते हैं ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो रही है और कुछ इस प्रकार से खुल के आपके सामने आ जाएगा। और उसके बाद आपको क्या करना है, सीधे नीचे चले जाना है, ज़्यादा इसमें कुछ नहीं करना है आपको। और सबसे पहले देख लेते हैं इसमें ऑप्शन क्या क्या है। तो इसमें बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे, E K Y C, new registration, status self. तो आपको क्या करना है, बेनिफिशरी स्टेटस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो हम बेनिफिशरी स्टेटस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेंगे और उसके बाद आपको दो ऑप्शन आएंगे, एक तो मोबाइल नंबर और दूसरा रजिस्ट्रेशन नंबर से बेनिफिशरी सर्च करने का। तो अगर आपका पीएम सम्मान निधि में मोबाइल नंबर लगा है तो आप मोबाइल नंबर डाल के सर्च कर सकते हैं गेट डाटा पे, या आप रजिस्ट्रेशन नंबर भी डाल के सर्च कर सकते हैं। अगर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं पता है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं नो your registration number, इस वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करके अपना रजिस्ट्रेशन नंबर भी निकाल सकते हैं। तो जैसा कि मुझे रजिस्ट्रेशन नंबर पता है तो मैं फटाफट डाल के गेट डाटा करता हूँ, देखता हूँ क्या आता है। तो मैंने डाल दिया, कैप्चर नंबर भी डाल दिया और जैसे ही गेट डाटा पे क्लिक किया तो अभी आप देख सकते हैं कि कुछ मैंने गलत डाल दिया है, इसकी वजह से नहीं आया। तो दोबारा से मैं फिर डाल दिया हूँ रजिस्ट्रेशन नंबर सही से और फिर गेट डेटा पे क्लिक करते हैं। गेट डाटा पे क्लिक करते ही देख सकते हैं आप, आपके सामने ऐसा पेज आ जाएगा। सारी चीज़ें जो नाम वगैरह लिखा रहेगा वो आ जाएगा। और आप registration Aadhaar demo authentication status, इसमें आपको ये चीज़ देखना है ज़रूर कि इसमें सक्सेस है या फेल्ड। तो फ़िलहाल तो इसमें सक्सेस दिखा रहा है। और P F M S status की बात करें तो इसमें एक्सेप्टेड है पी एफ एम एस, यानी कि इनके, इनका जो खाता है उसमें आधार लगा हुआ है तो वो पी एफ एम एस ने एक्सेप्ट कर लिया है। और दूसरी चीज़ हमें देखना है अकाउंट नंबर वाले कॉलम में। तो अकाउंट नंबर वाले कॉलम में फ़िलहाल तो not applicable दिखा रहा है एन ए, लेकिन उससे घबराने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ऑलरेडी पी एफ एम एस ने एक्सेप्ट कर लिया है कि इनका जो पेमेंट मोड है वो आधार से है, यानी कि जो भी इनका खाता होगा जिसमें आधार लगा होगा उसमें ऑटोमेटिक पेमेंट चला जाएगा। अभी बात करते हैं इनकी इंस्टॉलमेंट की, तो आठ इंस्टॉलमेंट इनकी तो बढ़िया आई हैं, उसके बाद नौवीं से लेके तेरहवीं तक इनका पेमेंट नहीं आया है। तो अभी हमें क्या करना है, अभी हमें जानना है कि इसका रीज़न क्या है कि पैसा नहीं आ रहा है। तो उसके लिए हमें फिर से ऑफिशियल वेबसाइट पे बैक जाना होगा। तो बैक हमने बैक वाला या होम पे आप क्लिक कर सकते हैं और वहाँ पर जाने के बाद आपको लेफ़्ट साइड में ये मैप दिख रहा होगा। तो यहाँ पे डैशबोर्ड का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। और डैशबोर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने नया टैब ओपन होके आ जाएगा। तो इसमें हमें अपना स्टेट और डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है और इसमें तहसील, सब डिस्ट्रिक्ट और उसके बाद विलेज। सारी चीज़ें मैंने सेलेक्ट करने के बाद सबमिट कर दिया और उसके बाद आप देख सकते हैं कि उस विलेज का पूरा डाटा आ जाएगा। इसमें पांच ऑप्शन आपको मिलेंगे, summary, payment status, Aadhaar authentication और रजिस्ट्रेशन स्टेटस। तो अभी हमें पेमेंट स्टेटस पे क्लिक करना है। तो यहाँ से हम फाइनेंशियल ईयर 2022 और 23 और 23 और 24 का यहाँ से डेटा देखने को मिल जाएगा कि किस किस का पैसा गया है। तो इसमें पहले हमें चेक करना है कि इसमें शो कर रहा है कि पैसा गया है या नहीं गया है। अगर यहाँ से आपका दिखा रहा है तो आप समझ जाइए कि आपका जो दूसरा अकाउंट है जिसमें आधार लगा हुआ है शायद उसमें आपका पैसा जा रहा हो। तो यहाँ तो दिखा रहा है कि आपका दो हज़ार रुपये गया है। तो इन इस केस में क्या है, इनके दूसरे खाते में पैसा जा रहा है।
तो अभी आप दूसरा वाला ऑप्शन खोल के देख लेते हैं, आधार ऑथेंटिकेशन। तो इसमें टोटल 412 ऑथेंटिकेशन सेंड किए गए थे, जिसमें से 400 टोटल सक्सेसफुली हुए हैं। तो हो सकता है कि इसमें जो बाकी रह गए हैं तो उनमें ये आपका रजिस्ट्रेशन हो, इसलिए आपका पेमेंट ना आ रहा हो। तो इसके लिए आपको क्या करना है, नज़दीकी आप अपने बीज भंडार या कृषि केंद्र में विज़िट करके चेक करवा सकते हैं कि आपका आधार ऑथेंटिकेट हुआ है या नहीं हुआ है। अगर उसमें कोई प्रॉब्लम है तो वो फिर ऑनलाइन सही नहीं होगा, वो ऑफलाइन ही सही होगा। वो वहीं से आप उसके लिए एक अलग काउंटर बनाया गया है, वहाँ पे आप जा जाके डॉक्यूमेंट सबमिट करके सही करवा सकते हैं। तो फाइनली आप देख सकते हैं ये ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन वाला डेटा है कि जिन जिन का ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हुआ था उसमें से कितने अप्रूव हुए, कितने रिजेक्ट हुए। तो बेसिकली यही है कि जिन लोगों का पेमेंट नहीं आ रहा है वो कृषि सेवा केंद्र में जाके संपर्क करें और वहाँ अपना अकाउंट नंबर और kyc वगैरह सही करा सकते हैं अभी, और उनका पैसा आना स्टार्ट हो जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।